सबसे पहले मैं हाल के दिनों में बिहार सरकार के दोरा अपराज ने अंतरन विजी विस्ता संधारान और बिहार पुलिस को शुषत बनाए जाने के लिए जो नए पजों का सर्जन किया गया है 75,549 उसके संब्ध में जो कारवाई है मैं आपको बताना चाहता हूँ बिहार पुलिस में अब तक की एक साथ बहाली की सबसे बड़ी संख्या के बारे में अब शीगरी हम लोग नई एडवर्टिजमेंट के साथ में नियुक्ति प्रक्रिया प्रागम करने वाले हैं कुल 21,391 पदों पर सिपाहियों की नियुक्ति के लिए लिद्कुजीशन ग्रह विभाग के द्वारा रोस्टर क्लियर होने को प्रागम कल पुलिस विभाग ने सिपाही बढ़ती चैन परशत को प्रशत को प्रागम करने इतनी बड़ी संख्या में बिहार पुलिस में एक साथ सिपाहियों के पज़वर कभी नियुक्ति नहीं हुई जैसा कि आप लोग चांदते हैं अभी पिछले वर्ष गांधी मैदान में लगभग दस हजार कर्मियों की एक साथ नई नियुक्ति के बार नियुक्ति पत्र हस्तानात्रम की बहुत बड़ा समारों आयजित किया गया तो वह संख्या करीब दस हजार तो अब हम सीधे एक सा पर नियुक्ति कर रहें और आपके माध्यम से हम इस सम्मंद में आम जंदा को भी आउगत कराना चाहते हैं इस पूरी बहाली में साथ हजार नौसो तीन कुल पद महिलाओं के लिए आरच्छित रहें 21 जार में तो हमारी महिला कर्मियों के लिए महिलाओं के लिए यह बहुत बड़ा मौका है कि इतनी बड़ी संक्या में आये और बिहार पुलिस को शशक्त बनाने के लिए इस वर्टी में फ़ादिया आ पुल मिला करके साथ हजार नौसो तीन पद महिलाओं के लिए इसमें रहें राच्छित रहेंगे राज की महिलाओं को शशक्त आत्म निरवर्त था स्वाब नंभी बनाने की दिशा में यह बड़ा कदम है साथ ये साथ बिहार पुलिस में इतनी अजिक संख्या में मैंनों की बढ़ती संभावता पहली बार एक रिग्यापन के दहत होगी कि मैं आप लोगों के माध्यम से यह जानकारी देना चाहता हूं कि इस प्रित्योकता परिच्छा में भाग लेने के लिए साइच्छन क्योगिता इंटर्मीडियेट रखी गई है अतर उमीद्वार का कम से क सामान वर्ग के लिए 18 से फच्छ और ने पिषड़ा अध्यम पिषड़ा वर्ग के लिए 18 से 27 वर्ष इस वर्ग में जो लायं हैं उनके लिए 18 शे 28 वर्ष और अन सूचित जातीज़ाती जाती के लिए सब्सक्राइब को इसमें कुछ छोट दी गई है जो डिटेल जब ग्यापन सिपाही भरती परशद्वारा जारी किया जाएगा उसमें सारी कि सारी जारकारी आपको दी जाएगा